गैस शाउमी का एक ऐसा स्मार्टफोन जिसका काफी सारे लोग बहुती बेसबरी से इंतिजार कर रहे हैं इस फोन का नाम है शाउमी 11i Hyper Charge ये वोही स्मार्टफोन है जो आज से कुछ दिन पहले चाइना में Redmi Note 11 Pro Plus के नाम से लौंच हुआ था तब से इस फोन की इंडिया में हाइप करेट हुई थी और काफी सारे यूजर की डिमांड थी इस फोन को इंडिया में लौंच किया जाए तो इसी चीज़ को कंसिडर करते हुए शाउमी ने इस फोन को 6 जनवरी को इंडिया में लौंच करने की तयारी में हैं आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा इस phone के 5 ऐसे important features जिसकी वज़े से आपको इस phone का wait करना चाहिए साथी साथ इस phone की price क्या होगी वो भी मैं आपको बताऊंगा तो वीडियो में शुरू से लेकर end तक मेरे साथ बने रही है सबसे पहला इस phone का important feature वो है इस phone की charging speed इंडिया में ये पहला ऐसा smartphone होगा जहां पर आपको 120W की fast charging देखने को मिलेगी जिसकी वज़े से ये phone 0-200% सिर्फ 15 मिनिट में full charge हो जाएगा जी हाँ दोस्तो साड़े 4000 मिनिट की बैटरी सिर्फ 15 मिनिट में full charge हो जाएगी अब इस चीज़ की वज़ा से बैटरी हेल्थ पर कितना असर होगा वो हमें आने वाले वक्त में ही पता चलेगा दूसरा important feature दोस्तो इस phone की display पिछले कुछ टाइम से दोस्तो आपने एक चीज़ notice की होगी जो भी mid range price segment में phone launch हो रहे हैं उसमें AMOLED डिस्पले होगी तो 120Hz का refresh rate नहीं होगा 120Hz का refresh rate होगा तो AMOLED डिस्पले नहीं होगी जबकि यूजर की डिमांड है उन्हें AMOLED डिस्पले के साथ higher refresh rate का combination चाहिए तो Xiaomi ने इसी चीज़ को consider करते हुए इस phone में 6.67 इंच की full HD plus super AMOLED डिस्पले और साथ में 120Hz का higher refresh rate ओफर किया है इतना ही नहीं दोस्तो 1200 Nits की peak brightness जनरली इस type की brightness हमें flagship level के जो smartphone होते हैं उसके अंदर देखने को मिलती है लेकिन Xiaomi ने mid range price segment में 1200 Nits की peak brightness ओफर की है जो कि बहुत सही चीज़ है इसी के साथ Gorilla Glass 5 की production तीसरा important feature वो है इस phone का processor यहाँ पर Xiaomi ने इस phone में Mediatek Diamond City 920 processor ओफर किया है यह processor Qualcomm Snapdragon 778G processor से काफी हद तक स्मिलर है Day-to-day usage, gaming, performance यह सभी task आप अच्छी तरीके से perform कर पाओगे आपको कोई भी दिक्कत नहीं होगी सबसे अच्छी चीज़ दोस्तो यह processor 6 nanometer FinFed technology पर बेज है जिसकी वज़े से आपको काफी अच्छी power efficiency देखने को मिल जाएगी 4,93,000 के आसपास इसका end-to-to score है, मुझे नहीं लगता आपको performance को लेकर इस phone से कोई भी शिकायत होगी चौते important feature की बात करूँ तो यह है इस phone की build quality और design trend को देखते हुए Xiaomi ने इस phone में boxy design offer की हैं जो कि काफी सही चीज़ है front side as well rear side दोनों ही तरफ आपको gorilla glass 5 की production देखने को मिलेगी जिसकी वज़े से इस phone की in-hand feeling काफी जियादा premium होगी आजकल काफी सारे brand 3.5 mm audio jack को miss कर देते हैं लेकिन इस phone में आपको 3.5 mm audio jack भी देखने को मिलेगा इसी के साथ dual stereo speaker, bluetooth 5.2, IR blaster sensor, USB type C 2.0 तो ये सारी चीज़े आपको इस phone के अंदर देखने को मिल जाएगी पांच वे important feature की बात करूं तो ये हैं इस phone के cameras rear side पर triple cameras का setup, 108 megapixel का primary camera sensor f1.9 aperture के साथ, 8 megapixel का ultra wide angle lens और 2 megapixel का depth sensor maximum 4K 30 fps सका आप video को shoot कर सकते हैं इसी के साथ selfie camera 16 megapixel का overall दोस्तों देखा जाए तो phone काफी promising है, लेकिन सब कुछ depend करता है price point पर, मेरे according इस phone की price 25,000 होगी, 8 GB RAM और 128 GB internal storage वाला variant बाकि दोस्तों आप बताईए competition को देखते हुए Xiaomi को इस phone की क्या price रखनी चाहिए, नीचे comment section में आपकी valuable feedback जरूर से बताईए, क्योंकि आपकी valuable feedback बहुत ही ज्यादा माइन रहती है मैं आपको मिलता हूँ किसी और वीडियो में, तब तक के लिए खयाल रखिए, अपना और अपने चाहने वालों का अमीद हैं आपको इस वीडियो से कुछ help मिली होगी, अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेर कीजिए दोस्तों के साथ और सब्सक्राइब कीजिए चैनल को, साथ में प्रेस कीजिए बेल आइकोन को ताकि आपकी कोई भी वीडियो मिस ना हो Thanks for watching, मिलते हैं एक नए इंटरिस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए खयाल रखिए अपना और अपने चाहने वालों का झाहत बालों के साथ